Hello नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटर कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा में बासठ फीसदी हुए सफल। तो चलिए इस पेपर कटिंग में जान लेते हैं और क्या बोला गया है। इंटरमीडिएट जो है ना कंपार्टमेंटल का result को जो है ना प्रकाशित कर दिया गया है। तो इस पेपर कटिंग में जानेंगे क्या बोला गया है। तो यहाँ पे बोला गया है इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2023 का result बुधवार को जारी कर दिया गया है। बिहार बोर्ड के वेबसाइट इतना पर result जारी होने के साथ देश का यह पहला बोर्ड बना जिसमें मई में ही कंपार्टमेंटल परीक्षा का result जारी किया गया है। और बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि पाँच हज़ार छः सौ इकसठ विद्यार्थी शामिल हुए थे और जिसमें चौंतीस हज़ार सात सौ बिरानवे और बासठ पॉइंट जीरो छः फीसदी परीक्षार्थियों को सफल मिली। और परीक्षा का आयोजन 26 अप्रैल से 8 मई तक हुआ था और परीक्षा समाप्त होने के 23 दिन के अंदर result जारी कर दिया गया। कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा में सबसे बेहतर वाणिज्य संकाय का result रहा है और वाणिज्य संकाय में कुल 822 परीक्षार्थी शामिल हुए और इसमें पाँच सौ नवासी की इकहत्तर दशमलव छः पाँच फीसदी परीक्षार्थियों को सफलता मिली। विज्ञान संकाय में साठ दशमलव चार आठ फीसदी और कला संकाय में तिरसठ दशमलव पाँच एक फीसदी विद्यार्थी को सफलता मिली। बता दें कि इंटर वार्षिक परीक्षा में दो विषयों में फेल विद्यार्थी को ही कंपार्टमेंटल परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया गया था। वही विशेष परीक्षा में वो छात्र शामिल हुए जिनकी वार्षिक परीक्षा किसी कारणवश छूट गए थे। तो यही एक छोटा सा जानकारी था पेपर कटिंग में दोस्तों इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल वाले विद्यार्थियों के लिए, जो कि हमने इस पेपर कटिंग में बता दिए। और मेरे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।